नमस्कार, आप देख रहे हैं big fight live और आपके साथ में विजेंद्र सोलंकी। आज का दिन चुनावी रैलियों वाला दिन रहा। sujangarh और sahada में जहां कांग्रेस विधायकों के निधन हो गए, वहीं rajsamand में बीजेपी विधायक के निधन होने के कारण उपचुनाव हो रहे हैं। तीनों सीटों पर प्रत्याशियों ने नामांकन दाखिल कर दिए हैं। कमाल की बात यह है कि तीनों ही सीटों से स्वर्गीय विधायक के परिवार से टिकट दिया गया, यानी संवेदनाओं पर सवार हो सियासी पतवार को जीत के किनारे लगाने की कोशिश की गई। अब 17 अप्रैल को तीनों सीटों पर वोटिंग होगी और 2 मई को नतीजे आएंगे। लेकिन यह देखने वाली बात होगी कि क्या दोनों पार्टियां अपनी अपनी सीटों को बचाते हुए दूसरी सीटों को भी अपने पाले में ला पाएंगी। तीनों सीटों पर दोनों ही पार्टियों की रणनीति अलग अलग है और इस बीच सवाल यह भी है कि क्या दोनों ही पार्टियों के लिए निर्दलीय और अन्य पार्टियों के प्रत्याशी वोट कटाऊ साबित होंगे, क्योंकि sahada में कुल 21 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किए हैं। rajsamand में 17 और sujangarh में 15 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किए हैं, यानी कि रण में रणबांकुरे उतर चुके हैं। और इस खास मुद्दे पर बात करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं बीजेपी नेता पंकज मीणा जी, कांग्रेस नेता आरसी चौधरी जी। कुछ ही देर में हमारे साथ sahada से बीजेपी प्रत्याशी रतनलाल जाट जुड़ेंगे और साथ में कांग्रेस प्रत्याशी sujangarh से मनोज मेघवाल भी जुड़ेंगे। लेकिन आरसी चौधरी जी, माने कि जिस तरीके से बीजेपी ने टिकट पहले फाइनल करके माइलेज ली थी, आज कांग्रेस ने एकजुटता दिखाकर और हवाई सफर करके तीनों सीटों पर बड़े नेताओं को उतार जनसभाएं कर एक कदम आगे रख दिया।
विजेंद्र जी, मुझे लगता है कि माइलेज और आपने जो कहा कि एक साथ का सफ़र, ये एक साथ का सफ़र तो इससे पहले भी चल रहा था जहां किसान सभाएं हो रही थी और उसके अंदर भी आपने इन बातों की चर्चा की थी। आज ये एक महत्वपूर्ण चैनल है और उसमें मुद्दों पे बेहतरीन चर्चा हो तो ज़्यादा सार्थक है। ये भारतीय जनता पार्टी सदैव इस बात हाँ देखिए,
आपको लगता है मुद्दा ही नहीं है? एक ही दिन में तीनों सीटों पर कांग्रेस का पहुंच जाना, दिग्गजों का पहुंचना, आपको लगता है मुद्दा ही नहीं? ये मुद्दा विहीन सवाल है
आपने कहा कि एक साथ, आपने कहा कि तीनों नेता एक साथ दिखे, तो मुझे लगता है कि एक साथ इससे पहले भी वो सदैव नजर आए जहां जहां जरूरत रही।
जी।
इसलिए एक साथ का ये जो वक्तव्य है, जो ये दर्शाता है, जो ये कहता है आपके हिसाब से कि पार्टी के अंदर विघटन था, विघटन खंड खंड में बटी हुई भारतीय जनता पार्टी जिन आरोपों को लेकर लगाती रही, मैं इस मुद्दे से इतना आज बहस नहीं करना चाहता क्योंकि जनता का जनादेश और जनता के मुद्दों पर चर्चा हो तो ज्यादा बेहतरीन हो। लेकिन ये देखना तो भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में होगा कि वहां से किस प्रकार से फोटो निर्धारित है और 5 साल जिसके कार्य की बात करके और अंगद का पांव अमित शाह जी ने यहां रखा था, आज वहां से वो वसुंधरा राजे जी का पोस्टर गायब है, ये भारतीय जनता पार्टी जाने। लेकिन मैं ये जानता हूं कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने, sachin pilot जी ने, डोटासरा जी ने और माकन साहब ने प्रदेश की जनता के बीच में उन्होंने कहा कि जनता माई बाप होती है, जनता का जनादेश सिरोधार्य होता है और हमें आपने जो जनादेश दिया था, जिस घोषणा पत्र को हम आपके बीच में लेके आए थे, वो हमारे लिए जुमला पत्र नहीं था। घोषणा पत्र हमारे लिए संकल्प पत्र है, वो सरकारी दस्तावेज है। 2 साल के अंदर हमने उसमें से 52% वादे पूरे किए हैं। 4 साल होने पे हमारे संकल्प पत्र के पूरे वादे पूरे कर दिए जाएंगे। जो विकास की गाथा आपने बहाई है, आप जनादेश देंगे, सरकार का मनोबल बढ़ेगा, जो अधिकारी हैं उन पे दबाव बढ़ेगा, नैतिकता बढ़ेगी उनकी कि हम जनता जो है सरकार की नीतियों के साथ में है, हम उनकी डिलीवरी जल्दी करें। इन बात को लेकर हम जनता के बीच में गए और उन्होंने, मुख्यमंत्री जी ने बार बार इस बात का जिक्र किया था कि sachin pilot जी जब अध्यक्ष थे, वो जो घोषणा पत्र लेके आए थे, वो उस घोषणा पत्र पे चर्चा करते हैं, बजट पे चर्चा करते हैं, जो उन्होंने योजनाएं दी उन पे चर्चा करते हैं और आगे हम विकास को आगे कैसे बढ़ा सकें इस पे चर्चा करते हैं। कांग्रेस पार्टी इन मुद्दों पे रहना चाहती है।
जी, लेकिन सबका साथ दिखना तो अच्छी बात है ना, इस पे इतना गुस्सा होने वाली बात
नहीं, ये तो सबका साथ तो सदैव दिखता ही रहा है, लेकिन आपको सबका साथ मौके मौके पे नजर आता है तो वो मुझे थोड़ा सा ठीक नहीं लगा।
नहीं। आपको लगा कि जी ठीक है, ठीक है। पंकज मीणा जी, एक चेहरा जो हर कोई आज देखना चाह रहा था वो चेहरा आज दिखाई नहीं दिया, कोई खास वजह?
नहीं, आप किसके बारे में बात कर रहे हैं, खुल के कहिए आराम से।
पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे।
देखिए, लगातार कांग्रेस को अपनी कमजोरी ढकने के लिए इस प्रकार के आरोप लगा के एक माहौल बनाने की कोशिश करती है। मैं अभी आरसी चौधरी साहब जो बात कह नहीं पाए या जो इस बात को आप इंगित करना चाह रहे थे वो बहस के दौरान आ नहीं पाई, मैं याद दिला देता हूँ। sachin pilot जी ने कोट खावदा के अंदर रैली की थी, किसान सभा की थी, और उसमें तथाकथित मुख्यमंत्री गहलोत गुट का एक भी व्यक्ति नहीं पहुंचा था।
अरे सर, मैं आपकी बात कर रहा हूं ना, कांग्रेस से मुझे सवाल होगा मैं कर दूंगा।
sachin pilot जी ने, सचिन पायलट, मैं मेरी बात पे आ रहा हूँ, मैं मेरी बात पे आ रहा हूँ, आप एक बार मेरे को पूरा समय दें।
जी,
sachin pilot जी ने दौसा में सभा की थी, वहां भी गहलोत गुट के एक भी व्यक्ति नहीं पहुंचा था। मैं इनको याद दिलाता हूँ, ये कहते हैं हम सब साथ हैं। sachin pilot जी ने निवाई में भी सभा की थी, वहां भी गहलोत गुट का कोई एक व्यक्ति भी साथ नहीं था। और इधर आप देखिए, गहलोत जी ने जब किसान रैली करी तब वहां sachin pilot जी नहीं थे मंच के ऊपर। आप कैसे कहते हैं, आप 6 महीने पहले तो आपने क्या कहा था, नकारा, निकम्मा, ये सारी बातें कही थी, और आज आप कहते हैं कि हम एकजुट है।
मैं ये कह रहा हूं कि आज सब एक साथ दिखाई दे रहे हैं ना सर।
ये बड़ा हास्यास्पद लगता है।
पंकज मीणा जी, आज तो सब एक साथ दिखाई दे रहे हैं ना।
राजस्थान की जनता ऐसी बेवकूफ़ नहीं है। आप चुनाव के दौरान आप, मैं बिल्कुल उसी पे आ रहा हूँ।
मैं जो आपसे सवाल कर रहा हूं उसका जवाब मिल पाएगा सर? जी
राजस्थान की जनता पूरी राजनीति को समझती है और कांग्रेस के अंदर खाने में क्या चल रहा है, किस प्रकार से होटल से सरकार चल रही है, राजस्थान की जनता जानती है। और जहां तक बात है, आप माननीय वसुंधरा जी के, वसुंधरा जी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष है और निश्चित रूप से आप देखेंगे कि अब चुनाव प्रचार के अंदर वो नजर आएंगी और जब चुनाव प्रचार में नजर आएंगी तो कहीं ना कहीं कांग्रेस खिसियाई बिल्ली खंबा नोचे जैसी पोजीशन होगी।
चलिए जी, आप मुझे लगता है कि सवाल का जवाब देना नहीं चाहते। दो प्रत्याशी sahada से बीजेपी प्रत्याशी रतनलाल जाट जी हमारे साथ जुड़ गए हैं और sujangarh से कांग्रेस प्रत्याशी मनोज मेघवाल जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। सबसे पहले तो आप दोनों को first india की तरफ से अग्रिम शुभकामनाएं, क्योंकि सियासी मोड़ में आगे अभी बढ़ना है। मनोज मेघवाल जी, सवाल मेरा आपसे है सर, आज अच्छी खासी समर्थकों की भीड़ नजर आई जब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत पहुंचे, कांग्रेस के बड़े नेता पहुंचे, थोड़ा सा आपको लग रहा है कि जिस तरीके का मुकाबला वहां दिखाई देना है उसमें प्लस मनोज मेघवाल हो गए? मनोज मेघवाल जी, अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं सर, तो सवाल यह है कि आज जिस तरीके से कांग्रेस के तमाम दिग्गज नेता पहुंचे, जिस तरीके से समर्थन आम आदमी का मिला, सर कॉन्फिडेंस हाई? लगता है उन तक आवाज नहीं पहुंच पा रही है। sahada से बीजेपी प्रत्याशी रतनलाल जाट जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। रतनलाल जी, sahada के अंदर आपको क्या लग रहा है, मुकाबला किससे है? कांग्रेस से है, त्रिवेदी परिवार से है या बीजेपी के अंदर ही है, लादूलाल पीतलिया जी से है?
भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के रूप में इस बार मैं sahada विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ रहा हूँ। आज मैंने अपना नामांकन पेश किया है और निश्चित रूप से यहाँ भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं के बल पर भारी मतों से विजय से प्राप्त करेगी।
जी सर, मुकाबला किससे है, लादूलाल पीतलिया जी से या गायत्री त्रिवेदी जी से?
कांग्रेस से मुकाबला एक तरफा है, भारतीय जनता पार्टी की जीत होगी, मुकाबले की कोई बात नहीं है। कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में 2.5 साल पहले जो वादे किए थे कि एक को भी पूरा नहीं कर पाई है।
जी
किसानों के कर्ज माफी की बात की, संपूर्ण कर्जा माफ करेंगे और 2-2.5 साल का समय हो गया है, घोषणा पत्र को ये इस मांग को पूरा नहीं कर पाए हैं। बेरोजगार लोगों के साथ वादा किया था कि हम उनको नौकरी देंगे और नहीं तो 3,500 रुपये घर बैठे उनको जो है बेरोजगारी भत्ता देंगे, इस वादे को पूरा नहीं किया है।
जी।
और बिजली के मामले में तो तरह तरह के शुल्क लगा करके और कोई स्थायी शुल्क, किसी और नाम से शुल्क, और उपभोक्ताओं की जेब पर डाका डाला जा रहा है।
जी।
महिलाओं के साथ अत्याचार हो रहे हैं, गैंग रेप हो रहे हैं, हर क्षेत्र में सरकार विफल हो रही है।
जी।
इसलिए कार्यकर्ता परिवर्तन चाहता है और निश्चित रूप से मुझे पूरा भरोसा है कि तीनों विधानसभा क्षेत्र के उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी भारी मतों से जीतेंगे और कमल खिलाएंगे।
जी। रतनलाल जी, मेरा सवाल यह था कि मुकाबला किससे है, लादूलाल पीतलिया से या गायत्री त्रिवेदी से?
कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी हमेशा से चुनाव लड़ती आई है।
जी सच्चाई तो यह भी है सर कि लादूलाल पीतलिया की वजह से हारना पड़ गया था बीते चुनाव में।
हमारे यहाँ तीसरा विकल्प आज हम तक कभी जो है कई स्टैंड नहीं किया है।
अभी तो सोच रहे थे कि बीजेपी के साथ अभी 46-47 दिन पहले जुड़े थे, आपके लिए प्रचार करते उन्होंने तो अलग से ही नामांकन भर दिया।
ये विचार कर रहे हैं, अपने पुनर्विचार कर रहे हैं वो अपने निर्णय पर।
जी
हो सकता है कि उसमें वो
जी मैं सवाल इसलिए कर रहा हूं क्योंकि सर दूसरी तरफ राजेंद्र त्रिवेदी जिनके लिए कहा जा रहा था कि वो नाराज हैं, उनको तो एक साथ चाय पीते हुए और होली की राम राम करते हुए देख लिया कांग्रेस में।
और भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की तो निश्चित रूप से मानसिकता उनकी भारतीय जनता पार्टी के प्रति
बीजेपी के अंदर यह सब कब होगा? ऐसा तो नहीं कि दोबारा आपसे झटक जाए सीट लादूलाल पीतलिया जी की वजह से?
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है।
जी
आज नामांकन में अच्छी लगभग 5-7 हज़ार हमारे कार्यकर्ताओं के सब भारतीय जनता पार्टी के कई वरिष्ठ नेता इसमें आज हमारी इस रैली में, नामांकन रैली में आए और उन्होंने जो है गजेंद्र सिंह जी हमारे केंद्रीय मंत्री जी, प्रदेश के अध्यक्ष आदरणीय सतीश पूनिया जी, प्रतिपक्ष के नेता गुलाब चंद जी कटारिया, दिया कुमारी जी हमारी जो सांसद हैं, भीलवाड़ा के सांसद महोदय, और कई हमारे भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता आशीर्वाद देने कार्यकर्ताओं के बता रहे हैं और बड़े जोश खरोश के साथ कार्यकर्ताओं ने उनको ये विश्वास दे रहा है कि भारतीय जनता पार्टी को हम अच्छे वोटों से जिताएंगे।
जी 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 ठीक है। मनोज मेघवाल जी मेरे साथ जुड़ गए हैं। मनोज जी आवाज आ रही है तो सवाल मेरा यह था कि आज तो समर्थकों का भी हुजूम नजर आया, उनका भी सपोर्ट नजर आया और कांग्रेस के टॉप लीडरशिप का भी सपोर्ट आपको नजर आया। कॉन्फिडेंस हाई है सर, ऐसा लग रहा है कि जो विरासत है उसको आप आगे बढ़ा देंगे?
जी, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में बड़ा उत्साह है इस बार कांग्रेस के प्रति मतदान करने के लिए, और साथ ही जो हमारे लोकप्रिय मुख्यमंत्री हैं अशोक जी गहलोत और जो कांग्रेस की सरकार है उसके प्रति भी लोगों में बड़ा उत्साह है, जिस प्रकार से वो कार्य कर रही है ये सरकार, इसलिए कांग्रेस के प्रति लोगों में एक जुनून है जो आज देखने को मिला, जो नामांकन जनसभा हुई।
सर 1985 से जब मैं sujangarh सीट का इतिहास देखता हूं तो हर बार विधायक को बदल दिया जाता है, चाहे उसने कितने ही बेहतर काम किए हों उसको बदल दिया जाता है, दोबारा रिपीट नहीं होता सिटिंग एमएलए।
और पूरी पार्टी एकजुट है, स्थानीय स्तर पर भी और प्रदेश स्तर पर भी।
यह आंकड़ा थोड़ी टेंशन बढ़ाता है, आपको लगता है कि आप इस इतिहास को बदल देंगे?
हाँ जी, ये आज तक कभी sujangarh सीट पर 1952 से लेकर अब जब तक चुनाव है दोबारा कोई नहीं जीता है, और इस बार भी निश्चित ही, पिछली बार मेरे पिताजी जीते थे, वो अब मैदान में नहीं है, तो उम्मीदवार तो इस बार भी दूसरा नया ही होना है।
जी
बिल्कुल कांग्रेस यहाँ से जीतने जा रही है।
जी
हालांकि
सर मुद्दे क्या होंगे?
मुद्दे वही हैं, विकास का जो एजेंडा है जो मेरे पिताजी ने चलाया था, उसी विकास के रथ को हमें और आगे ले जाना है और उसको तेज़ गति से दौड़ाना है। क्षेत्र का कैसे विकास हो, वही विकास का एजेंडा लेके हम इस उपचुनाव में जा रहे हैं।
आपके समक्ष हैं खेमाराम मेघवाल, जो 2 बार विधायक रह चुके हैं। मास्टर भंवरलाल मेघवाल जी 5 बार विधायक रहे थे, आप पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं। कहीं ऐसा तो नहीं सर कि अनुभव की कमी महसूस हो रही हो?
जी जी नहीं, हमारे पास कांग्रेस की एक बहुत अनुभवी टीम है जो मेरे साथ कंधे से कंधा मिलाकर इस चुनाव में जारी है और वो एक ऐसी छोड़ी हुई मेरे पिताजी की टीम है जो बहुत अनुभवी नहीं है बल्कि सुलझी हुई टीम है और उनके पूरी वो अपने इस चुनाव के लिए तैयार है।
जी, यहां पर आपको क्या लग रहा है, क्योंकि जब हम जातिगत समीकरण देखते हैं तो लगभग 63,000 के आसपास जाट वोटर्स हैं। आपको लगता है कि प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा की sujangarh में एक महत्वपूर्ण भूमिका होगी? वैसे भी उनके गृह जिले से लगता हुआ इलाका है।
जी, जाट मतदाता सबसे ज़्यादा हैं, एससी के बाद दूसरी बड़ी कौम जाट है, लेकिन 63,000 मतदाता नहीं है, थोड़े कम हैं, 50-55 हज़ार हैं।
ठीक है, ठीक है
और निश्चित ही डोटासरा जी हमारे प्रदेश अध्यक्ष हैं, शिक्षा मंत्री है और सबसे बड़ी चीज़ है कि वो sujangarh कॉन्स्टिट्यूंसी जहाँ ख़त्म होती है वहीं से उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी वृद्धि होती है, लक्ष्मणगढ़, तो जुड़े हुए क्षेत्र से हैं, निश्चित ही उनका लाभ sujangarh विधानसभा क्षेत्र में हमें मिलेगा।
जी, ठीक है,
उनका अनुभव और उनका जो पड़ोस से विधायक होना है, निश्चित ही हमें उसका फ़ायदा मिलेगा।
ठीक है सर, वापस मैं आपके पास लौटूंगा। आरसी चौधरी जी, rajsamand को लेकर क्या रणनीति आपको दिखाई दे रही है? क्योंकि आज मैं देख रहा था, एक अच्छी चीज मुझे नजर आई कि कांग्रेस में कोई भी ऐसा नहीं था ऊपर से नीचे तक जिन्होंने किरण माहेश्वरी जी को हिट किया हो, सबने एक शुचिता दिखाई। और क्या ये रणनीति का हिस्सा?
विजेंद्र जी, कोई भी उन्होंने जिक्र किया, किसी भी राजनीतिक दल का नेता हो, उसकी प्रतिबद्धता उस क्षेत्र की अपनी राजस्थान की जनता के प्रति होती है। वो भारतीय जनता पार्टी की उस क्षेत्र की एक नेता रही, उन्होंने अपना योगदान उसके अंदर दिया, इसलिए किसी पे टीका टिप्पणी करना मुझे लगता है कि वो यथोचित नहीं होता। यथोचित ये होता है कि आप मुद्दों पे चर्चा करें, मुद्दों के साथ में लेके जाएं। अभी जो भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता ने जो बात कही थी उसका छोटा सा जवाब मैं ये देना चाहूँगा। उन्होंने जिन लंबी श्रृंखला का जो जिक्र किया था, इन्होंने तो इस किसान आंदोलन को क्या क्या नहीं कहा, इसके केंद्रीय नेताओं ने क्या क्या नहीं कहा। इन्होंने किसान आंदोलन को कुसंगित करने का, छल्लित करने का और बिना संवाद किए हुए, बिना बहस किए हुए संसद के अंदर ध्वनि मत से पारित कर देने का जो कुसंगित करते किया, उसी की वजह से 300 किसानों ने शहादत दी।
जी
इसलिए ये जो चर्चा करते हैं बेहतर होता है किसानों के साथ में चर्चा करते। इन्हें पता होना चाहिए कि राजस्थान में ही नहीं पूरे देश के अंदर कांग्रेस के नेता अलग अलग जगह पे ये किसान आंदोलन के साथ में खड़े हुए थे दूसरा, जो रतनलाल जी जाट ने जिन बात का जिक्र किया था, रतनलाल जी जाट ने जिक्र किया किसानों के मुद्दे का जिक्र किया, इन्हें पता होना चाहिए 300 किसानों की शहादत पे भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं, मंत्री हैं, वो लोगों के बीच में जा नहीं सकते।
जी
वो जाके अगर इस मुद्दे पर चर्चा करें तो हमें तो बेहतर होगा, हम बता पाएंगे, बहुत अच्छा होगा। दूसरा, उन्होंने जिक्र किया रोजगार का जिक्र किया। रोजगार के जिक्र पे आप जैसे एक मीडिया पे एक ये पोस्टर छपा और उस पोस्टर पे ये दिखा रहा है मोदी जी छात्रों से संवाद कर रहे हैं, और ये कार्टून के अंदर ये मीडिया ये कह रहा है कि बस रोजगार मांगकर शर्मिंदा मत करना, हम खुद सरकारी संपत्ति बेचकर काम चला रहे हैं। जो केंद्र की सरकार 2 करोड़ प्रतिवर्ष रोजगार का वादा करके आई थी, आज वो सरकारी नियोजन को जो खत्म कर रही है राजस्थान की सरकार ने 2 साल में।
जी। अच्छा, आरसी चौधरी जी, आरसी चौधरी जी, आरसी चौधरी जी, मान ले कि कांग्रेस इस चुनाव को मोदी वर्सेस रख रही है by-election को, मैं पूछ रहा हूं आपसे, क्योंकि मैं तो सिर्फ 3 विधानसभा सीटों की बात कर रहा हूं जिस पे by-election हो रहा है, आप उसमें भी मोदी जी का पोस्टर उठा के ले आए।
नहीं, मत ही कह रहा हूं, देखिए देखिए सुनिए, 25
मैं इसलिए पूछ रहा हूं आपसे
विजेंद्र जी भारतीय जनता पार्टी के 25 सांसद हैं, केंद्र में सरकार है, सुनिए, मैं
क्योंकि रोजगार की स्थिति पर आएंगे तो राजस्थान का आंकड़ा मुझे पेश कर दीजिए।
बिल्कुल कर देता हूं, आप सुन दीजिए, हाँ बिल्कुल कर देता हूं।
आप राजस्थान का आंकड़ा पेश कर दीजिए कि बीजेपी के दौर में कितने रोजगार के वादे किए गए, कितने पूरे किए, कांग्रेस के दौर में कितने हुए, कितने अधूरे पड़े हैं।
विजेंद्र जी, राजस्थान की 7.5 करोड़ जनता ने 25 सांसद दे के भेजे, इसलिए ये पूछने का दायित्व बनता है, ये जनता पूछेगी केंद्र की सरकार ने क्या किए।
तो लोकसभा में पूछ लेंगे ना सर, by-election में थोड़ी ना पूछेंगे।
लोकसभा क्यों ये इलेक्शन जो हो रहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं कि केंद्रीय मंत्री का जिक्र उन्होंने किया, उन्होंने जिक्र किया ना केंद्रीय मंत्री का, ईस्टर्न कैनाल का जिक्र क्यों नहीं किया?
जी
ये क्यों नहीं कहते कि उस संसद से आपने 13 जिलों की जो जिक्र करते थे वो क्यों नहीं लेके आए? उन्होंने जिक्र किया, मैंने तो नहीं किया। उन्होंने कहा केंद्रीय मंत्री आए, इसलिए मैं ये बेसिक सवाल ये कह रहा हूं, मैं ये बेसिक सवाल कह रहा हूं, 2 करोड़ प्रतिवर्ष रोजगार का वादा किया था, क्या मोदी ने राजस्थान के हिस्से में आता या नहीं आता?
नहीं, मैंने आपसे बेसिक सवाल किया कि rajsamand के अंदर सर नेशनल मुद्दे पे डिबेट चाह रहे हैं, क्या लोकसभा का चुनाव हो रहा है?
मैं ये कह रहा हूं कि राजस्थान के अंदर हमने 93,256 सरकारी नियुक्तियां दी, वो ये चीज कहना चाहता हूं, इसलिए क्यों नहीं पूछा जाए?
क्या लोकसभा का चुनाव हो रहा है? आरसी चौधरी जी, मैं आपसे यह पूछ रहा हूं कि राजस्थान के बाई इलेक्शन को लेकर कांग्रेस की रणनीति क्या है?
क्या राजस्थान की जनता को यह हक नहीं?
क्या सेंटर उसके निशाने पर रहेगा?
केंद्र की सरकार में कोई जिक्र नहीं?
सर क्या सेंटर निशाने पर रहेगा? मैं सीधा सवाल कर रहा हूं आपसे, आप बोलिए कि सेंटर निशाने पर रहेगा
मैं ये कह रहा हूं कि जो जो मुद्दे उठेंगे, जो जो मुद्दे उठेंगे, जो जो चर्चा होगी, उन चर्चा पे हर चीज का जिक्र होगा। इसलिए नहीं कहना चाहता मैं उस जिक्र का कि वसुंधरा राजे जी अगर उस मंच पे होती, वसुंधरा राजे जी अगर उस मंच पे होती तो निश्चित रूप से वो अपने कार्य का उल्लेख करती, वो आज इस बात की चर्चा करती और हम हमारे कार्य की चर्चा करते और जवाब देते।
तो जिक्र फिर यह भी होगा कि किसके मंच पर कौन था और कौन नहीं था। जी
लेकिन उन्होंने जिक्र किया कि मेरे मंच पे केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह जी थे, तो हम ये पूछना चाहते केंद्रीय मंत्री जी से, वो केंद्र सरकार के प्रतिनिधि है, तो राजस्थान को उन्होंने क्या सौगात दी, क्या चर्चा की? क्या ये पूछने का हक राजस्थान की जनता का नहीं है, कांग्रेस के कार्यकर्ता का नहीं है?
जी,
क्या नहीं पूछना चाहिए?
मैंने आपसे सवाल किया कि rajsamand को लेकर रणनीति क्या है,
नहीं पूछना चाहिए हमें? रणनीति हम तो कह रहे हैं मुद्दों पे होने चाहिए चर्चा, विकास पे चर्चा करेंगे, मैनिफेस्टो पे चर्चा करेंगे, जो हमने काम किया उस पर चर्चा करेंगे।
तो rajsamand में rajsamand के विकास पर चर्चा होगी ना सर, ये थोड़ी ना होगी मोदी ने कितने रोजगार दिए कितने नहीं दिए, उस पर चर्चा करेंगे rajsamand के अंदर।
देखिए मैं कह रहा हूं क्यों नहीं, क्यों rajsamand के अंदर क्या बेरोजगार नहीं है?
नहीं, मैं पूछ रहा हूं आपसे,
rajsamand में बेरोजगार नहीं है क्या? उनको बेरोजगारी नहीं चाहिए क्या? उनको रोजगार नहीं चाहिए? क्यों नहीं चाहिए चर्चा करना चाहिए?
तो फिर यह बताएंगे ना सर कि राजस्थान सरकार ने कितने रोजगार दिए कितने नहीं दिया, बीजेपी ने राजस्थान में कितने रोजगार दिए।
क्यों नहीं चर्चा करनी चाहिए? ये क्यों चर्चा नहीं करनी चाहिए? देखिए मैं ये कह रहा हूं कि अगर वसुंधरा जी वहां पे होते और राजस्थान का मैंने बताया कि हमने तो ये दिए, लेकिन वसुंधरा जी वहां से बताते, माननीय मुख्यमंत्री जी ने बताया ना वहां से, तो वह क्यों नहीं है 5 साल जिनके दम पे शासन किया था।
ठीक है जी, ठीक ठीक है। पंकज मीणा जी, पंकज मीणा जी, 2 सीटें ऐसी हैं जो 2018 में आप हार चुके थे, उन सीटों को लेकर कोई खास रणनीति? मैं सवाल बहुत गंभीरता से कर रहा हूं सर, क्योंकि rajsamand के अंदर तमाम नेता नजर आए, लेकिन sujangarh में वो तमाम नेता नजर नहीं आए, sahada में भी नदारत थे। तो rajsamand क्या इसलिए सारे नेता नजर आए क्योंकि वो 2018 से बीजेपी की झोली में है, एक परंपरागत सीट है, उसको खोना नहीं चाहते?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का हमेशा एक काम करने की पद्धति रहती है, चाहे पंचायती राज के चुनाव हो, नगर पालिका के चुनाव हो, विधानसभा चुनाव हो या उपचुनाव हो, हर चुनाव को पूरे शिद्दत के साथ भारतीय जनता पार्टी लड़ती है। आज जिस प्रकार से दूरियां कह लो या अलग अलग कार्य विभाजन कह लो, उस हिसाब से कुछ लोग sahada में थे, कुछ लोग rajsamand में थे, कुछ लोग sujangarh में थे। परंतु मैं
नहीं सर, ये कहीं ना ज्यादातर rajsamand में थे।
एक बात स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी पूरी एकजुट है और पूरी एकजुटता के साथ तीनों विधानसभा पे चुनाव जीतेगी। अब मैं आपके बातों का जवाब देता हूं। जिस प्रकार से आरसी चौधरी जी अभी बहुत जोर जोर से कह रहे थे मोदी, नहीं, मैं देखिए, मैं चुनाव के मुद्दे बता रहा हूं, चुनाव के मुद्दे बता रहा हूं।
जी सर, जवाब मत दीजिए, मेरे पास दो और हैं बात करने के लिए और हैं, आपस में जवाब मत दीजिए, सिर्फ अपने अपने सवालों के जवाब दे दीजिए सर।
आपने 2.5 साल पहले कहा कि हम 3,500 रुपये रोजगार भत्ता देंगे। आप पिछले 2.5 साल के अंदर एक व्यक्ति को भी आपने ना तो नौकरी दे पाए, जितनी नौकरियां, अरे सुन
ये वक्तव्य दे रहे हैं, ये
सर फिर वही बात,
लीजिए, आप सुन लीजिए,
झूठ बोल रहे हैं, यहाँ पे
फिर
जितनी आपने
बैठ के
वही बात,
भर्तियां करी, जितनी
झूठ बोल रहे हैं,
फिर वही बात।
भर्तियों के एग्जाम आपने
हाउस में अभी चर्चा हुई है, झूठ बोल रहे हैं।
पंकज मीणा जी,
किए, वो सारे कोर्ट के अंदर
मतलब ये झूठ बोलने का
पंकज मीणा जी देखिए झूठ नहीं,
अटक गए, उन सारे एग्जामों का आपने
मंच है क्या ये?
पंकज मीणा जी, पंकज मीणा जी, पंकज मीणा जी हवा में नहीं, पंकज मीणा जी हवा में नहीं, हवा में नहीं सर,
दोबारा कराया, सारे रद्द हो गए। आप एक सरकारी नौकरी नहीं दे पाए। आप किस मुंह से ये बात पूछते हैं? आप किस मुंह से ये बात पूछते हैं? क्या राज्य सरकार की ड्यूटी नहीं बनती किसी प्रकार का रोजगार देने की?
पंकज मीणा जी हवा में नहीं सर।
क्या राज्य सरकार की या राजस्थान के बेरोजगार के प्रति कोई जिम्मेदारी नहीं है?
सर आपके प्रदेश अध्यक्ष कह रहे हैं कि हम जमीन पर चलते हैं, आप हवा में बातें कर रहे हैं।
ये आपको तय करना पड़ेगा। कब तक आप मोदी मोदी करके आप चुनाव लड़ते रहेंगे?
पंकज मीणा जी, पंकज मीणा जी सर सुन तो लीजिए, आपके प्रदेश अध्यक्ष ने आज ही कहा कि हम जमीन पर चलते हैं और आप हवा में बात कर रहे हैं।
आपको तय करना पड़ेगा। राजस्थान में आपको 101 विधानसभा चुनाव, 101 विधानसभा सीटें दी तो राजस्थान की जनता ने सोच के दिया कि शायद आप कुछ करेंगे, परंतु आप पिछले 2.5 साल के अंदर केवल मोदी को अपमानित करने की जगह और मोदी को कहने के अलावा कुछ नहीं कर पाए आप।
ठीक है, ठीक है सर, मैं रोक रहा हूं आपको। मनोज मेघवाल जी आपके पास मैं आना चाह रहा हूं। मनोज मेघवाल जी, 17 दिन के आसपास हैं सर आपके पास, इन 17 दिन का प्लान तैयार हो चला है सर, और आप क्या चाह रहे हैं?
हाँ
कौन कौन से कांग्रेस के बड़े नेता आपके इलाके में आए, आपके लिए सभाएं करें, आपके लिए प्रचार करें?
जी, इन 17 दिनों में हम कल से गांव में निकल रहे हैं। हर व्यक्ति से संपर्क करने का रहेगा हमारा, हर व्यक्ति तक हम हमारी बात पार्टी की पहुंचाने का प्रयास करेंगे।
वो नेता कौन है जिनको आप चाहेंगे कि आपके इलाके में सबसे ज्यादा आए?
जहां तक बड़े नेताओं की बात है, आज हमारे प्रदेश के सारे शीर्ष नेतृत्व मौजूद था। प्रदेश कांग्रेस कमेटी जिन्हें भी नियुक्त करेगी वो यहाँ बिल्कुल चुनाव प्रचार के लिए आएंगे। अभी धीरे धीरे वहाँ से नेतागण आना शुरू होंगे।
जी
ये तय प्रदेश कांग्रेस कमेटी करेगी कि कौन उनके पास उपलब्ध है, किनको वो भेज सकती है।
ठीक है। रतनलाल जाट जी, आप क्या चाहते हैं सर, आपकी सीट पर वो कौन से नेता आए जिनसे माहौल बन जाए? और ये जिम्मेदारी किसको दी गई कि लादूलाल पीतलिया जी ने जो नामांकन भरा है उसको विड्रॉ करा लिया जाए? किसी ने तो जिम्मेदारी उठाई होगी।
संगठन जिसको भी बड़े नेता को भेजेगा, निश्चित रूप से कार्यकर्ता उस कार्यक्रम को सफल बनाएंगे।
जी, और आपकी तरफ से कोई खास रणनीति? क्या लादूलाल पितलिया जी से आपकी व्यक्तिगत बात हो चुकी है?
पितरिया जी हमारे कार्यकर्ता रहे हैं, निश्चित रूप से उनसे बात होती रहती है।
जी जी, कोई एक मुद्दा जो sahada में आप उठाएंगे?
भारतीय जनता पार्टी की अभी पंचायत राज संस्थाओं में हमारे जी अभी हमारे पंचायत इस विधानसभा क्षेत्र में 3 पंचायत समितियों में 2 में प्रधान भारतीय जनता पार्टी के बने हैं। जिला प्रमुख हमारे यहाँ की वर्जी देवी भील जो हमारे जिला प्रमुख
जी,
जो हमारे रायपुर क्षेत्र की रहने वाली जिले की प्रथम महिला बनी है, एक अकाल राहत में काम करने वाली, नरेगा में काम करने वाली ट्राइब की महिला को इस क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी ने जिले की प्रथम नागरिक जिला प्रमुख के रूप में उसको मौका दिया है।
जी।
ऐसा केवल भारतीय जनता पार्टी में हो सकता है, जहाँ एक साधारण से साधारण कार्यकर्ता को इस प्रकार से मौका दिया जाता है।
रतनलाल जाट जी, बीजेपी में तो फिर एक कैप भी लगाया हुआ है, आप 73 साल के, अगर मैं गलत नहीं तो सर, तो क्या ऐसा लगता नहीं कि कोई और युवा प्रत्याशी होता तो आगे की जमीन तैयार होती?
कार्यकर्ता के लिए काम करने के वाले व्यक्ति के लिए किसी प्रकार की आयु बाधा नहीं है।
जी बिल्कुल सही कहा सर आपने।
हमारे सामने भारतीय जनता पार्टी के हमारे भीलवाड़ा जिले के विधायक मेघवाल साहब अभी 88वां उन्होंने जन्मदिन अपना मनाया है, और वो इसलिए ऐसे आयु कहीं आड़े नहीं आ रही हमारे।
जी जी, चलिए सर, हम तो सिर्फ शुभकामनाएं दे सकते हैं, आपको भी शुभकामनाएं और मनोज मेघवाल जी आपको भी बहुत शुभकामनाएं इस चुनाव के लिए। पंकज मीणा जी और आरसी चौधरी जी आपका शुक्रिया चर्चा में शामिल होने के लिए। मकसद सिर्फ इतना था कि 3 सीटों पर जो चुनाव होने हैं उसमें मुद्दे किस तरीके के रहेंगे और किस तरीके से चुनाव कम से कम राजस्थान की सियासत को आगे बढ़ाता हुआ शुचिता पर आकर टिक जाए। नमस्कार।